जैन देबरीवन मैं आपका आजासर फैकल्टी आफ इंगलिस एड मेजर कलसी क्लासेज आज आपको बताना आए हूँ कि बहुत ही जबरदस्त कंसेप्ट आप देखते हैं जनरली पैसिब वाइस के संटेंस में यह जो बीइंग का प्रियोग होता है यूज ऑफ बीइंग पै कंसेप्ट आफ बीइंग बीन या वी इन पैसिब वाइस संटेंसेज चलो मैं आपको एक्जांपल इस बताता हूँ जैसे मैं यहां पर एक्जांपल लिए भाई ही इस राइटिंग आ लेटर संटेंस हमारा इस राइटिंग में लब कि प्रजंट का कांटीन वस्टेंस है स संटेंस में प्रजंट कांटीन वस्टेंस को अपलाई किया गया है यूज किया गया है संटेंस को यह एक्टिव वाइस में है पैसी में चेंज करना है तो रूल होता है जब हम किसी संटेंस को एक्टिव से पैसी में चेंज करें तो हमारा संटेंस का टेंस और मीनिंग नही पैसी बैस के रहेगी तो ऑगा क्या है पैसि में हमारा जो सब्झेक्ट है झो हमारा ऑबजएक्ट है ही अब्जेक्ट बना देतें सब्झेक्ट ये बनके हमारा पैसी में सब्झेक्ट मैंने कहा 10 इस निवर这 लिए यहां ने इज को क्या कर दिया है अब दूसरी बात यह तो परजंड की बात कर रहा है लेकिन यहां पर एक्टीव वाइस में आया है वर में आई और इंगी वर्ब की आएंगी फाम बताती है एक्षन की कांटिनियूटी यह ए संटेसर मारा कांटीनिवस्टेंस में है अच्छा पैसे में क्या करते हैं जो active voice की main verb होती है यहां पर यह क्या है यहां पर यह main verb है no doubt active voice की main verb को हम change कर देते हैं किसमें उसको बना देते हैं past participle उसी के third form में convert कर दिये अब ही बताओ अगर इसके बाद में हम direct verb कि third form यूज कर दें तो क्या इसका और इसका टेंस बराबर रहेगा कभी नहीं बराबर रहेगा यहां पर इसके बाद में अगर वर्ब की ing form आई है तो इसी टेंस सेम टेंस का इसमें प्रियोग करने के लिए इसमें भी तो एक वर्ब की ing form आनी चाहिए तब ही तो यह continuous तब यह भी continuous यहां इज इज प्रजेंट की बात तो हो गई लेकिन अगर यहां वर्ब में आई एंज लगा है तो इसमें भी एक वर्ब ing form में होनी चाहिए continuity को बताने के लिए तो भीया इसी लिए किसी भी active voice को जो continuous तेंस में हो उसका जब passive बनाते हैं तो उसके passive में जो आपका यह past participle होता है जो active voice की जो main वर्ब होती है जो third form में convert होके past participle बन जाती है इसी के ठीक पहले हम प्रियोग करते हैं being का है भीया का concept है दोनों का टेंस बराबर करने के लिए भीया क्योंकि अगर यहां पर हम इसको इसी form में अगर हम वर्बी की form being नहीं लाएंगे तो दोनों का टेंस बराबर नहीं हो सकता है तो भीया active और passive के टेंस को बराबर करने के लिए सभी continuous sentences के passive sentence में past participle के पहले being का प्रियोग किया जाता है this is the concept यह वर्बी की चौथी form है और यह वर्ब राइट की चौथी form है ठिक दोनों का सेम भीया यहां भी आएंगी यहां भी यहां भी यहां भी दोनों का टेंस बराबर हो गया अच्छा भी आगे बढ़ते हैं अब देखो अब आप बोलो कि भीया इबीन का है यूज होता है यहूज जान लो भीया जितने भी परफेक्ट टेंस होते हैं वो चाहे परजेंड का परफेक्ट हो पास्ट का परफेक्ट हो चाहे फूचर का परफेक्ट हो हर परफेक्ट टेंस में हैब की कोई ना कोई फार्म आती है लाइक दिस जैसे में हैब की पांची फार्म आ गई है और हर परफेक्ट टेंस में वर्व की थर्ड प्रफाम ही understood है काई मेन वर्ब भी मेन वर्ब अब देखो वही concept ise एक्टिव संटेंट्ड वाइस में है यहां पी आपका object होगया object यह बन गहाँ मारा subject जो object होता है वर्ब का बनता है पेसे में the subject हम ने का भिया active औरwieसी दोनों का हमारा टेंस और मीनिंग बराबर सेम होना चाहिए नो डिफरेंस यहां अगर हैज है तो आपने हैज को यहां पर यूज कर दिया अच्छी बात भी यह लेकिन हैज के बाद में जैसे यहां पर वर्ब आई है थर्ड फार्म में तो भीया जो एक्टिव वाइस की मेन वर्ब ह होती है वो तो कनवर्ट हो जाती है पास्ट पाडिसिपल में यह यहां पर बन गई यह पास्ट पाडिसिपल आप यह मेन वर्ब का रोल नहीं प्ले कर रही है तो हमको भीया दोनों संटेंस का टेंस बराबर करने के लिए जैसे यहां हैज के बाद में वर्ब की थर्ड फार लाना होगा तो रूल बनाया गया एक वर्ब है वर्ब भी उसी का थर्ड फाम ले आओ हम लोग क्या करते हैं कि हर परफेक्ट टेंस में एक्टिब और पैसिब के टेंस को सेम करने के लिए बराबर करने के लिए passive voice के sentence structure में sentence में structure में hedge या have का जो भी form आया हो tense के carding उसी के बाद में या कह लीजिए के past participle के ठीक पहले bean का प्रियोग करते हैं यह क्या कर रहा यहां पे यह verb की third form के रूप में यूज किया गया है जैसे hedge के बाद में written आया वर्ब की third form वैसे hedge के बाद में बीन आया है वर्बी की third form क्यों दोनों का tense बराबर करने के लिए इसलिए जितने perfect tenses होंगे हर perfect tense में passive voice में जो यह past participle होगा यह अपने ठीक पहले bean लेकर आएगा जहां पर bean verb की third form होगी और यह जो third form होगा यह active voice के जो main verb यह होगा आपका past participle अगला देखें भी या अब देखो अब यहां पर मैंने एक tense यूज़ किया है बैं he will write a later दोखो इसको future tense मान लो यह मान लो कि आपका जो will है क्या है यह model helping verb है model helping verb कितनी होती है तेरा will sell can may must could should would might use to art to need not dare not तेरा model helping verb होती है जो अपने बाद में वर्व की first form लेती है किसी भी model verb के बाद model verb आपका will sell भी है generally future tense को express करता है किसी भी model verb के बाद में verb की first form का प्रयोग किया जाता है active voice का sentence यह हमारा भी यह object यह हमारा भी यह subject object वर्व का object बनता है हमारा पैसिप का subject अब sentence एक्टिब और पैसिप का टेंस बराबर होना चाहिए तो यहाँ will है तो यहाँ भी यहाँ में होता थे यहाँ में यहाँ कैन होता थे यहाँ कैन अब model verb अपने बाद में verb की first form लेती है लेकिन मैंने का भीया जब active voice को पैसिप वाइस में हम convert करते हैं तो active voice का जो main verb होता भीया वो convert हो जाता है past participle में यहाँ की active voice का main verb third form में convert हो जाता है जिसको हम बोलते है past participle अब क्योंकि हमको दोनों का tense बराबर करना है और model verb के बाद में बाद में बाद में फेस्ट form आती है और यहाँ तो यह third form आ गई तो चलो भीया फिर क्या करेंगे तो एक वर्व B है उसको उठा लाओ वर्व B क्या है एक natural form है B में बाद में होता होना तो किसी भी model verb अगर active voice में कोई भी model verb यूज किया गया हो तो passive voice में जो past participle होगा जो active voice का main verb third form में convert होगा जिसको हम बोलते हैं past participle वो अपने ठीक पहले क्या लेकर आएगा वर्व B की form लेकर आएगा दोनो active और passive का tense बराबर करने के लिए तो यही भीया concept है यही concept है कि यह जो मैंने आपको बताया कि concept of being, being and be in passive voice passive voice में being क्यों लगाते हैं भीया active और passive के tense को बराबर करने के लिए सभी कांटी इंवस्टेंस में past participle के ठीक पहले being आता है सभी perfect tenses में past participle के पहले being आता है क्योंकि B की third form being होती है और सभी model verb के साथ passive voice में past participle के पहले being आता है क्यों आते हैं भीया तीनों तीनों प्रयोग किये जाते हैं active और उसके passive का tense equal करने के लिए this is the concept of being, being and be in passive voice sentences ये रहा आपका being, being और be का complete concept फिर भी अगर कोई आपको कोई query हो कोई आपको जानकारी लेनी हो तो आप जो है क्या कर सकते हैं आप comment में डाल दीजिएगा comment box में लिख दीजिए कि sir I need this topic, I need sir this concept please इस पर कोई आप वीडियो बनाएए अगर आपको कहीं कोई concept को लेकर दिक्कत हो especially in grammar तो तुरंट comment box में लिखिएगा sir मुझे grammar में इस particular concept को लेकर के समस्या है तो मैं उस पर तुरंट एक वीडियो आपको बना करके अपलोड कर दूँगा तो मिलते हैं फिर अगले किसी next वीडियो में तब तक के लिए सारे बच्चों को जै हिंद